डिस्कस करने वाले हैं general science यानी सामान्य विज्ञान के Top 20 Quiz, और इस सीरीज का होने वाला है ये पार्ट नंबर 23 यानी कि तेईसवां पार्ट। पहले 22 पार्ट अगर आप देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल के होम पेज पर जाकर वीडियो वाले कॉर्नर पर जाकर आप देख सकते हैं। तो चलिए करते हैं शुरू। आज का सबसे पहला प्रश्न है, विटामिन डी की कमी से होता है, तो ये होता है रिकेटस और अस्थि मृदुता, यानी इसमें क्या होती है, हड्डियाँ सूख जाती हैं, तो ये बच्चों में काफ़ी ज़्यादा रोग देखने के लिए मिलता है, तो ये होता है विटामिन डी की कमी से। नेक्स्ट है नंबर 2, एस्कॉर्बिक एसिड का इसका रासायनिक नाम होता है, तो ये होता है विटामिन सी का, यानी विटामिन सी का जो रासायनिक नाम होता है, जो केमिकल नेम होता है इसका एस्कॉर्बिक एसिड यानी एस्कॉर्बिक अम्ल होता है। नंबर 3 है, स्फिग्मोमैनोमीटर से क्या मापा जाता है, तो इससे मापा जाता है रक्तदाब, जिसे क्या कहते हैं, ब्लड प्रेशर भी कहते हैं। नंबर 4 है, सबसे व्यस्त मानव अंग होता है, तो ये होता है दिल, यानी आप कह सकते हैं दिल को सिर्फ इतनी देर को आराम मिलता है जो दो धड़कनों के बीच का टाइम होता है। नंबर 5 है, प्रतिरोध का एसआई मात्रक क्या होता है, तो ये होता है ओम। प्रतिरोध का एसआई मात्रक होता है ओम। नंबर 6 है, चाय में कौन सा उत्तेजक विद्यमान होता है, तो चाय में मिला हुआ होता है कैफीन, यानी कौन सा उत्तेजक पदार्थ होता है, तो ये होता है कैफीन। नेक्स्ट है नंबर 7, शरीर के किस अंग में आयोडीन संचित रहता है, तो ये रहता है थायराइड ग्रंथि में। नहीं क्वेश्चन है ना, शरीर के किस अंग में आयोडीन रहता है, तो थायराइड ग्रंथि में। नंबर 8 है, सूर्य प्रकाश से शरीर को कौन सा विटामिन मिलता है, तो कौन सा मिलता है, विटामिन डी। पहला ही क्वेश्चन था कि विटामिन डी से कौन सा रोग होता है, तो रिकेटस होता है। नंबर 9 है, आनुवांशिकता के नियम की खोज की थी, ये की थी ग्रेगर जॉन मेंडल ने, आनुवांशिकता के नियम की खोज। नंबर 10 है, आनुवांशिकता की इकाई होती है, तो ये होती है जीन। आनुवांशिकता की इकाई क्या होती है, जीन होती है। नंबर 11 है, रक्त में लोहे की कमी को क्या कहते हैं, यानी आयरन की कमी को ये कहते हैं एनीमिया। या कहीं कहीं रक्त की कमी के लिए भी आता है कि रक्त की अगर कमी हो जाती है तो इसे भी एनीमिया कहते हैं। नंबर 12 है, लाल ग्रह कहा जाता है, तो ये कहा जाता है मंगल को, यानी लाल ग्रह किसको कहा जाता है, मंगल को। नंबर 13 है, वायुमंडल में सर्वाधिक मात्रा में पाई जाने वाली गैस है, तो सबसे अधिक मात्रा में पाई जाने वाली गैस कौन सी है, नाइट्रोजन, और ये कितनी होती है, 78%। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 14, डायनामाइट का आविष्कार किसने किया था, ये क्या था, अल्फ्रेड नोबेल ने डायनामाइट का आविष्कार। नेक्स्ट है 15, आरएनए का पूर्ण रूप होता है, तो ये होता है राइबोन्यूक्लिक अम्ल। आरएनए का पूर्ण रूप राइबोन्यूक्लिक अम्ल। नेक्स्ट है, समस्थानिक क्या होते हैं, तो जिनका परमाणु क्रमांक समान और द्रव्यमान उनका भिन्न भिन्न होता है। देखिए समस्थानिक और समभारिक दो चीजें होती हैं, तो समस्थानिक में नाम में ही होता है सम प्लस स्थानिक, जिनका स्थान सेम होता है, मतलब जिनका परमाणु क्रमांक या परमाणु संख्या समान होती है लेकिन उनका परमाणु द्रव्यमान जो होता है वो अलग होता है। ऐसे समभारिक आते हैं, समभारिक में परमाणु द्रव्यमान सेम होता है लेकिन परमाणु संख्या अलग होती है।
नेक्स्ट है सेवनटीन, अम्लों का स्वाद कैसा होता है? तो ये होता है खट्टा, यानी अम्ल जो होते हैं स्वाद में कैसे होते हैं? खट्टे होते हैं। नंबर एटीन है, तत्व के सबसे छोटे कण को क्या कहा जाता है? तो इसे कहा जाता है परमाणु। देखिए किसी भी तत्व का सबसे छोटा जो कण होता है वो होता है परमाणु, यानी परमाणु क्या होता है? जो किसी भी रासायनिक अभिक्रिया में भाग ले सकता है। ध्यान रखना है, अणु और परमाणु में काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूज होते हैं। तो अणु जो होता है परमाणु से बड़ा होता है क्योंकि परमाणु से मिलकर अणु बनता है, लेकिन अणु कभी किसी रासायनिक अभिक्रिया में भाग नहीं लेता है, रासायनिक अभिक्रिया में भाग हमेशा परमाणु लेता है। नाइनटीन है, टेलीस्कोप का आविष्कार किसने किया था? ये किया था गैलीलियो ने, टेलीस्कोप का आविष्कार। ट्वेंटी है, बंध के यानी बांध के रुके हुए जल में कैसी ऊर्जा होती है? तो ये होती है स्थितिज ऊर्जा, बांध के रुके हुए जल में। तो यहाँ पर हमने आज के ट्वेंटी क्विज कंप्लीट किया। I hope video पसंद आई, उसको लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। Thank you for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।